जैसे पहला सवाल देख पा रहे हैं आप, कहता है ए और बी की आयु में ए अनुपात चार अनुपात पाँच का अनुपात है, ए और दो हैं जिनकी आयु का अनुपात है चार अनुपात पाँच। यदि उनकी आयु का योग इक्यासी है तो उनकी आयु ज्ञात करो। अब करना क्या होता है, जैसे कि लंबे तरीके से करते हैं हम लोग, तो आपको छोटा तरीका हमेशा अपनाना होगा इसका। जैसे एक तरीका तो होता है कि माना अनुपात x तो एक हो जाएगा चार एक्स, तो दूसरा हो जाएगा पाँच एक्स। प्रश्न अनुसार जैसा कि हम आठवीं नौवीं में पढ़ते आए हैं, प्रश्न अनुसार क्या हो जाएगा, दोनों दोनों का योग कितना है, चार एक्स प्लस पाँच एक्स इक्वल किसके, इक्यासी के। चार और पाँच कितने हो गए, नौ एक्स इक्वल किसके, इक्यासी के। तो एक्स का मान क्या निकल के आ जाएगा आपका, इक्यासी बटे में नौ। इसे काटेंगे इसको तो it will be it will be nine, नौ nine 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 zero eighty one, नौ नौ इक्यासी। नाइन आपकी तरीके से मेन वैल्यू है। हमारा जो अनुपात था वो था चार एक्स और पाँच एक्स। अगर एक्स का मान आपका है नौ तो नौ चौके छत्तीस, और एक्स का मान यदि नौ है तो नौ पंचे पैंतालीस। It will be x का मान दोनों के लिए सेम होगा तो छत्तीस और पैंतालीस आपके उत्तर होंगे। लेकिन आपको सवाल ऐसे नहीं करना है, आपको सवाल कैसे करना है, आपको वो जो दे रहा है वो मुझे अपने हिसाब से लेके चलना है। आपको ये सोचना चाहिए ये मेरा वाला है, ये वो गिवन है, उसके हिसाब से उनकी कहता है ए और बी की आयु यू का जो अनुपात है वो है चार अनुपात पाँच, और उनकी आयु का योग जो फैक्ट रियल में जो है, जो आयु का योग है उसके हिसाब से इक्यासी है, और मेरे हिसाब से जो है वो है पाँच और चार नौ, ये ध्यान रखना है। उसके हिसाब से योग है इक्यासी, मेरे हिसाब से योग कितना है चार पाँच नौ, उसको अपने वाले से भाग कर दो तो नौ निमा इक्यासी, nine is a mean value. आपको ये फैक्ट आगे तक संभाल के रखना है इन चीज़ों को, ताकि मैं जब भी आगे एक नई सीरीज लेकर आऊँ तो आपको ये बात बताने की जरूरत ना पड़े। तो nine is a mean value, आप नाइन मेन वैल्यू है, इस नाइन की गुणा करनी है आपको चार में, नौ चौके छत्तीस, नौ पंचे पैंतालीस। इसमें सवाल को दोबारा रिपीट करता हूँ। कहता उनकी आयु का योग है इक्यासी, उसके हिसाब से इक्यासी इक्यासी लिख दिया, बट मेरे हिसाब से कितना है चार पाँच नौ, उसके वाले को अपने वाले से मैंने, उसके वाले को मैंने अपने वाले से भाग कर दिया तो नाइन आ गया। Nine is a mean value, और इस नाइन को मैंने गुणा कर दी अनुपात के साथ, इसे नौ चौके छत्तीस, इस नाइन की मैंने गुणा करी इस नौ चौके छत्तीस, एंड उसके बाद नौ पंचे पैंतालीस। I think आपको ये समझ में आ गया होगा। अब मैं एक सवाल और आपके सामने लेकर चलता हूँ इसी के जैसा। बस इस बात का आपको ध्यान रखना है कि जो चीज़ वो दे रहा है वही चीज़ मुझे करनी है इसके साथ। जैसे कि अगर मैं आपको बोलूँ ए और बी सेम इसी के जैसा मैं अगर एक सवाल आपके सामने और लेके आऊँ तो समझना है आपको। मान लीजिएगा ए और बी हैं सेम इसी सवाल की तरह, लेकिन इस बार आपको दे रहा है, या मान लीजिए कोई भी दो नाम ले लेते हैं ए और बी, मान लीजिए चलिए ए बी, उनकी जो आयु का अनुपात है वो है तीन अनुपात आठ, मान के चलिएगा तीन अनुपात आठ इसकी आयु का अनुपात है, और उनकी जो एज में अंतर है, जो अंतर है वो है एक तरीके थर्टी फाइव मान लेते हैं हम लोग, ठीक है। जैसे मान लीजिए ए और बी का जो अनुपात है वो तीन अनुपात आठ है, आयु का अनुपात दे रहा है आपको, ए और बी की आयु का अनुपात है तीन अनुपात आठ और उनकी आयु का जो अंतर है वो पैंतीस है। अब आपको ध्यान देना है जो वो दे रहा है वही मुझे लेना है, उसके हिसाब से अंतर है पैंतीस, बट मेरे हिसाब से अंतर कितना है, आठ में तीन गए पाँच, तो मेरे हिसाब से अंतर है पाँच। इसको मैंने भाग कर दिया पाँच सत्ते पैंतीस, seven is a mean value again, जैसे वहां पे निकल के आई थी मीन वैल्यू। इस सात की आपको गुणा करनी है इसके अंदर, इसमें सात तिया डब्ल्यू बी इक्कीस एंड सात अट्ठे छप्पन, सात तिया इक्कीस, सात अट्ठे छप्पन। तो इस तरीके से आप अगर उस हिसाब से उम्र कितनी है इनकी, तो सात तिया इक्कीस, इक्कीस वर्ष है ए की उम्र और बी की उम्र है छप्पन साल। अगर आपसे कहता है दो साल बाद इनकी उम्र का उम्र कितनी होगी, तो ये हो जाएगा तेईस का और ये हो जाएगा अट्ठावन का। लास्ट में अगर कुछ कटता है तो काट दीजिए, जैसे दो साल बाद ये हो गया तेईस साल का, दो साल बाद ये हो गया अट्ठावन का। अगर कहता है इनका अनुपात ज्ञात करो तो अनुपात का उत्तर होगा तेईस रेशो अट्ठावन, क्योंकि कट नहीं रहे, कटते हैं तो काट दिए जाते हैं अनुपात में। आई थिंक आपको सवाल समझ में आ गया। अगले सवाल की ओर चलता हूँ मैं। uh, एक बात और ध्यान रखनी है आपको इन सवालों के अंदर कि जो वो दे वही आपको करना है। अगर वो योगफल दे, जैसा कि उसने योगफल दे रखा था इस सवाल के अंदर, अगर वो योगफल देता है तो आपको योगफल निकालना। देखिए जैसे यहाँ पे वो योग दे रहा है तो मैंने इनका योग लिया, अगर वो यहाँ पे इनका अंतर देता है तो मैं फिर इसका अंतर लूंगा। योग वाले को योग से भाग करूंगा, अंतर वाले को अंतर से भाग करूंगा। भाग करने से मुझे मेन वैल्यू मिलेगी और मेन वैल्यू की मैं गुणा कर दूंगा अनुपात के अंदर, that will be answer. Next one, अगले सवाल की ओर चलते हैं। अगला सवाल है पिता और पुत्र की आयु का जो अनुपात है वो है सात अनुपात तीन, वो है सात अनुपात तीन और उनकी आयु का गुणनफल सात सौ छप्पन है, तो छह साल बाद उनकी आयु का अनुपात क्या होगा। इस सवाल के लिए एक छोटी सी बात का आपको ध्यान रखना है। अब तक मैंने आपको बताया था कि अगर योगफल होगा तो योग करके भाग करूंगा, गुणनफल होगा तो गुणनफल करके भाग करूंगा, माइनस होगा तो अगर अंतर होगा तो अंतर से भाग करूंगा। यहाँ पे गुणनफल गिवन है, यानी कि जो उसका गुणनफल है वो है सात सौ छप्पन और जो मेरा गुणनफल कितना है सात तीन इक्कीस, I think seven two three, उसके गुणनफल को मैं अपने गुणनफल से भाग कर दूंगा। ये बात यहाँ तक तो समझ में आती है हमें। अच्छा, अब मैं भाग करता हूँ इसको <clears throat> सात एकम सात, जीरो सात अट्ठे छप्पन, फिर दोबारा भाग करते हैं तीन तीन नौ और तीन छक्के अठारह। इतना काम तो हमें करना है गुणनफल में। एक छोटी सी बात का और ध्यान रखना है, गुणनफल जब करेंगे ना तो लास्ट में भाग करने के बाद हमें अंडर रूट और निकालना होगा। तो छत्तीस से क्या निकल के आ जाएगा छः। आखिर अंडर रूट क्यों निकालना पड़ेगा? क्योंकि देखिए जब मैं योगफल करता हूँ ना, सात एक्स में अगर मैं तीन एक्स जोड़ूंगा तो that will be ten x, कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन जब सात एक्स की गुणा मैं तीन एक्स में करूंगा तो सात या इक्कीस तो होता ही है, साथ में एक्स स्क्वायर बन जाता है। इस स्क्वायर को सॉल्व करने के लिए ही यहाँ अंडर रूट बन जाता है। तो नाउ जो अंडर रूट निकालने के बाद आएगा that will be my mean value. तो six M V is a six is a mean value, इस मीन वैल्यू की आप गुणा कर दीजिए इसके अंदर, तो आंसर आ जाएगा आपका छः सत्ते बयालीस एंड छः तिया अठारह। अब आपसे क्या आता है, छः साल के बाद अगर पूछता है उनकी आयु क्या होगी तो उनकी आयु यही होगी। आ, एक मिनट, हाँ ठीक है, आई थिंक आप समझ पा रहे हैं। जस्ट सिंपल सी बात, आपने इनकी आयु निकाल ली, गुणनफल दे रखा था, उस एज निकल गई, क्या था छः साल बाद उनकी आयु क्या होगी। तो बयालीस ये वर्तमान उम्र है, क्योंकि जो अनुपात है बाय डिफॉल्ट जब आपको ना बोले तो वर्तमान का अनुपात माना जाता है। तो बयालीस में छः जोड़ देंगे दैट विल बी अड़तालीस, अठारह में छः जोड़ देंगे तो दैट विल बी चौबीस। बाद में अगर कुछ करता है तो काट दीजिए, तो चौबीस से कम चौबीस और चौबीस दूनी अड़तालीस, तो इस तरीके से काटने से क्या हो जाएगा, चौबीस दूनी अड़तालीस और चौबीस से कम चौबीस, तो answer will be two is to one. और अगले सवाल की ओर चलते हैं हम, जो कि बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल है। ये आपको बड़ा ध्यान से समझना है, इसके पीछे जो ट्रिक है, बेसिकली मैंने देखा है सभी बच्चों के सवाल हो जाते हैं, लेकिन दिक्कत ये पड़ती है कि लोग कम टाइम में नहीं कर पाते इसको। तो आज हम थोड़ा सा कम टाइम वाला तरीका सीखेंगे। पहले मैं आपको एक लंबे तरीके से बताता हूँ जैसा कि हम लोग करते हैं। कहता है ए और बी की वर्तमान आयु का अनुपात है दो अनुपात तीन। अगर मैं अनुपात को मान लूँ एक्स तो it will be two x ratio three x. तीन वर्ष बाद ये अनुपात बन जाता है तीन अनुपात चार, यानी कि गाइज कुछ दो बटे, अगर इसको मैं अगर मैं एक्स में मान के चलूँ तो दो बटे तीन एक्स, तीन वर्ष बाद दोनों ही तीन साल बड़े होंगे और तीन साल दोनों बड़े होते हैं, उसके बाद रेशो बन जाता है थ्री बटे चार, यानी कि थ्री टू फोर। आप इसकी मैं गुणा कर देता हूँ, उधर चार दूनी आठ, आठ एक्स चार तिया बारह इक्वल है इसकी इधर गुणा तीन तिया नौ एक्स और तीन तिया नौ। एक्स वाले एक तरफ ले लीजिए, बिना एक्स वाले एक तरफ ले लीजिए, यानी कि नौ एक्स, ये प्लस का आठ एक्स उधर जाके माइनस का आठ एक्स हो जाएगा, और ये प्लस का बारह, इसमें से जब नौ जाएंगे तो बचेंगे कितने, तीन। तो एक्स का मान आ गया तीन। यही तीन आपका एक तरीके से मेन वैल्यू का काम करेगा। तो आन, तो आप इसकी गुणा कर देंगे किसके साथ, जो वर्तमान वैल्यू गिवन है, यानी कि तीन दूनी ती, तीन दूनी छः और तीन तिया नौ, दैट विल बी आंसर. अब मैं आपको बताता हूँ इसका आसान तरीका जिसे आपको फॉलो करना है। आपको पहली या दूसरी बात थोड़ा सा टफ लगेगा, लेकिन उसके बाद हमेशा आसान लगेगा। ये इसकी खास बात है इस सवाल के अंदर। तो आपको थोड़ा ध्यान देना है इस सवाल के ऊपर। सबसे पहले क्या आता है, ए और बी की वर्तमान जो आयु का अनुपात है वो है दो अनुपात तीन। लिख लिया जी दो अनुपात तीन। तीन वर्ष बाद यह अनुपात तीन अनुपात चार हो जाता है। भाई तीन साल बाद यही अनुपात तीन अनुपात चार हो जाता है। यहाँ तक मैंने सिर्फ सवाल को उतारा है, ठीक है। अब करना क्या है आपको जल्दी से करने के लिए, यही आपको हमेशा फॉलो करना है जो मैं आपको बताना चाह रहा हूँ। अब चार में से तीन गए, एक, इस एक की गुणा करनी है आपको तीन में, एक की तीन में गुणा करी तीन आ गया।
सबसे पहले मैंने क्या किया, सवाल को लिख लिया। ए और बी की वर्तमान आयु का अनुपात है दो अनुपात तीन, और तीन साल बाद यानी कि तीन साल ये यही अनुपात बन जाता है तीन अनुपात चार। चार तीन का अंतर एक, एक की गुणा कर दी मैंने तीन में, बटे में चार की गुणा करनी दो में, चार दूनी आठ और तीन तिया नौ। इस नौ और आठ का अंतर हो गया एक। आपको ये समझना है एक ये कहाँ से आया है, ये एक आया है नौ माइनस आठ करके, यानी कि चार दूनी आठ और तीन तिया नौ। बड़े वाले में से छोटा घटा दीजिए और एक को तीन को अगर एक से भाग करेंगे तो तीन ही आ जाएगा, तो थ्री से मीन वैल्यू वन अगेन, इसकी गुणा कर दीजिए आप रेशो के अंदर वर्तमान वाली, तो तीन दूनी छः और तीन तिया नौ, तो छः और नौ हमारे आंसर आ गए। छः और नौ पहले भी आ रहे थे। आपको उसका थोड़ा सा टाइम ज़्यादा लग रहा होगा अभी कि ये ज़्यादा आसान है, ये हार्ड है, ये बहुत ज़्यादा आसान है, बस आपको एक या दो बार प्रैक्टिस करनी होगी इसकी बस, उसके बाद that will be very easy to do every every time. कभी भी आप करेंगे तो उसको बहुत आसान लगेगा आपको। जैसे मैं uh, कुछ और सवाल लेता हूँ इसको लेकर ताकि आराम से हो जाए आपके साथ। और जैसे मान लीजिए मैं एक सवाल बताता हूँ आपको, राम, जैसे मान लीजिए राम और सीता हैं। राम और सीता जो क्वेश्चन मैं बना रहा हूँ आपके सामने, मान लीजिए एक राम है और एक सीता है और इनकी जो उम्र का अनुपात है वो है थ्री टू फाइव, और नौ साल के बाद, नौ साल के बाद ये थ्री टू फाइव है, नौ साल के बाद यही अनुपात बन जाता है तीन अनुपात चार। राम तथा मुक्ता की जो आयु का अनुपात है, एक तरीके से राम और सीता मैंने बताया इसको, इसको राम मुक्ता मान लीजिए, ए या बी मान लीजिए, कुछ भी होता है, ए बी या राम सीता का जो अनुपात है वो है तीन अनुपात पाँच, आठ या नौ साल या कुछ भी कर लीजिए, इसको मैंने नौ साल कर लिया, नौ साल के बाद यही अनुपात बन जाता है तीन अनुपात चार। इसको शॉर्ट तरीके से करेंगे हम, हम लोग, चार में से तीन गया एक, उस एक की गुणा मैंने करी किसमें, नौ में, तो दैट विल बी नाइन। अब चार तिया बारह और पाँच तिया पंद्रह, यानी कि पंद्रह में से बारह जाएंगे, समझ रहे हैं आप, या बारह में से पंद्रह घटा दीजिए, बात तो एक ही है, बस आपका जो आंसर आएगा वो प्लस में होना चाहिए, नौ बटे में तीन, तो तीन को इससे भाग करेंगे, तीन तिया नौ, three will be mean value. इस तीन की गुणा आप करने वाले हैं इसके साथ, तो तीन तिया नौ, इसकी गुणा करेंगे इसके साथ, तो तीन तिया नौ और तीन पंचे पंद्रह, दैट इज योर आंसर. तो जो राम है वो नौ साल का होगा या फिर ए नौ साल का होगा, सीता पंद्रह साल की होगी या फिर बी पंद्रह साल का होगा। आ, यही सेम सवाल आयु के अलावा इन क्वेश्चन में भी होते हैं कि दो संख्याओं का अनुपात है तीन अनुपात पाँच, प्रत्येक में नौ जोड़ने पर ये अनुपात बन जाता है तीन अनुपात चार। तो ये सेम क्वेश्चन संख्याओं पर भी आधारित है और यही सेम क्वेश्चन आपके आयु वाले चैप्टर में भी एप्लीकेबल होता है। एक सवाल और मैं कराता हूँ उसके हिसाब को। जैसे मान लीजिए ए और बी हैं, या बी और सी हैं, या फिर कोई भी हैं जिनका अनुपात मैं जैसे बी और सी को मान लेता हूँ, जैसे इनका अनुपात है दो अनुपात पाँच, दो अनुपात पाँच, और यही आठ साल के बाद अनुपात बन जाता है एक अनुपात दो। तो कहता है इनकी वर्तमान आयु का अंतर कितना है, या इनकी वर्तमान आयु का योग कितना है, या दो साल बाद भी कितने का हो जाएगा, या छः साल पहले ये कितने का था, वगैरह वगैरह। बस आपको ये ध्यान रखना है कि जो उम्र पहले होगी वो पहले आएगी, जो उम्र बाद में होगी वो बाद में आएगी। इस बात का आपको बहुत ध्यान रखना है। कई बार आप इस सवाल को करेंगे तो सवाल थोड़ा गलत होगा आपसे। गलत कैसे होगा? आप सवाल में पहली लाइन पढ़ेंगे और जैसे मैं बोलता हूँ आपसे कि आज ए और बी की जो अनुपात है, आयु का अनुपात है, वो है तीन अनुपात दो। पाँच साल पहले, पाँच साल पहले यही अनुपात चार अनुपात तीन था। ठीक है, अभी क्वेश्चन में भी रहूँ, मैं आपको कॉन्सेप्ट समझाना चाह रहा हूँ। तो आप क्या करेंगे, इसको इट में भी इसको ऐसा लिख देंगे थ्री इस टू टू, पाँच साल का अंतर है, फोर इस टू थ्री, आपका आंसर नहीं आएगा। तो आपको ध्यान ये रखना है कि जो घटना पहले हो रही है, जो घटना पहले की है वो आपको पहले लिखनी है। पाँच साल पहले अनुपात क्या था, चार अनुपात तीन, तो आपको लिखना है पहले फोर इस टू थ्री। फिर पाँच साल बाद, चार साल पहले ये था, पाँच साल पहले, माफ कीजिएगा, पाँच साल पहले ये था ना, तो घटना पहले आ गई, ये लिख दिया हमने फोर टू थ्री। अब यानी कि जब ये घटना पहले आएगी तो पाँच साल के बाद ये वाली घटना आएगी, फिर लिखिएगा आप फाइव और उसके साथ थ्री टू फोर। इस तरीके से सवाल कर पाएंगे, आपको तो आसानी से हो जाएगा। तो <coughs> मैं आता हूँ अपने सवाल पे। कहता है बी और सी का जो अनुपात है दो अनुपात पाँच और आठ सालों के बाद ये अनुपात बन जाता है एक अनुपात दो। तो एक और दो का अंतर एक, एक की मैं आठ में गुणा कर देता हूँ आठ, फिर दो दूनी चार और पाँच एकम पाँच, पाँच में चार गए एक, इस आठ को मैं एक से भाग करूंगा तो मेरे हाथ में आएंगे आठ, आठ विल बी मेन वैल्यू, इसकी गुणा मैं कर दूंगा आठ दूनी सोलह और आठ पंचे चालीस। तो इस तरीके से कहता है इनका योग कितना होगा, तो इनका योग कितना होगा छप्पन। अंतर पूछेगा, से गुणनफल पूछ लेगा, कुछ भी आपसे पूछता है। आई थिंक आप इस टाइप के सवालों को आप कर पाएंगे। आगे चलते हैं, अगला सवाल है, दस वर्ष पूर्व राहुल की आयु राजू की आयु से आधी थी। ठीक है, यानी कि वो दुगना था इससे। अब यानी पहले क्या कर रहा था, आपको रेशो दे रहा था, अब रेशो नहीं दे रहा है। दो आदमी है यहाँ पर, एक तो है राहुल और एक है राजू। कहता है दस वर्ष पूर्व राहुल की आयु राजू की आयु से आधी थी, राजू की आयु से आधी थी, यानी कि अगर मान लीजिए ये दो था तो ये एक था, ऐसी बात हो रही दस साल पहले की।
दस साल पहले की बात हो रही है, यानी कि वर्तमान में, वर्तमान की अगर मैं बात करूं तो दस साल पहले की बात हो रही है, जो घटना पहले होगी वो पहले आएगी। क्या आता है, यदि इनकी वर्तमान आयु का अनुपात तीन अनुपात चार हो, वर्तमान आयु यानी कि दस साल के बाद आएगी जो, क्योंकि दस साल पहले का है भाई, ये तो दस वर्ष पहले का है ना, तो पहले आएगा। फिर दस वर्ष बाद दस साल जोड़ दिए, अनुपात कितना बन गया, ये अनुपात बन गया तीन अनुपात चार। क्या था इनकी वर्तमान आयु का योग ज्ञात करो, अंतर ज्ञात करो, कुछ भी कहे, चार में से तीन गए, इनका अंतर कितना होगा एक, एक की दस में गुणा करनी है, इस तरीके से यहाँ आ गया दस। ये मैं तीसरे चौथी बार सवाल करा रहा हूँ आपको इस बार, तो इस सेम वीडियो में, तो आई थिंक आप, आपको बिल्कुल आसानी से हो जाना चाहिए। चार में से इनका एक, एक की दस में मैंने गुणा कर दी, दस आ गया। चार एकम चार, ये चार एकम चार, और ये तीन दूनी छः, तो छः में से चार गए दो, दो पंचे दस, five will be my main value, पाँच मेरी है मेन वैल्यू, ये ध्यान रखना है आपको। इस पाँच की गुणा में करूंगा कि इसमें पाँच एकम, जो घटना पहले हुई है, पाँच एकम पाँच और पाँच दूनी दस। बस ध्यान आपको रखना, अभी आंसर नहीं आया हमारा, क्योंकि हम उस रेशो में गुणा करेंगे जो रेशो पहले हुई है, बट आंसर वर्तमान, वर्तमान का पूछ रहा है। कहता है उनकी वर्तमान आयु का योग ज्ञात करो, ये तो पहले की उम्र आई है, अगर मैं दस साल इसमें जोड़ दूंगा तो वर्तमान की आयु, आयु आ जाएगी। तो दस साल जब मैं इसमें जोड़ूंगा तो ये हो जाएगा पंद्रह साल का, और जब इसमें मैं दस साल जोड़ूंगा तो ये हो जाएगा बीस साल का। तो इन दोनों का योग वर्तमान, इनका अगर मैं योग करूंगा तो पंद्रह बीस, बीस हो जाएंगे मेरे पैंतीस। तो thirty five will be my answer. चलते हैं अगले सवाल की ओर। अगला सवाल है, एक साल पूर्व यशराज और आदित्यराज की आयु का अनुपात चार अनुपात तीन था, यानी यहाँ पे दो की बात हो रही है, एक तो है यशराज और एक है आदित्य, और दस, अ, एक वर्ष पूर्व की बात हो रही है, फोर इस टू थ्री का रेशो था इनके बीच एक साल पहले, तथा एक साल बाद, ये एक साल पहले की बात हो रही है, यानी अगर आप वर्तमान में आओगे तो प्लस एक जोड़ने पड़ेंगे आपको, क्योंकि एक साल पहले की बात हो रही है, वर्तमान कब आएगा, जब एक साल जोड़ देंगे, ठीक है। अब वर्तमान में अगर मान लीजिए आ गए तो उसके बाद कहता है एक साल बाद इनकी वर्तमान आयु का योग पाँच अनुपात चार होगा, यानी कि वर्तमान में आने के बाद फिर एक साल बाद की बात कर रहा है। अब अनुपात कितना हो गया, फाइव इस टू फोर, यानी इनके बीच जो ईयर का गैप आ गया वो कितना आ गया, दो आ गया। चार और पाँच का अंतर एक, इस एक की गुणा में करने वाला हूं दो में, इस तरीके से दो आ गया। चार चौके सोलह, चार चौके सोलह और पाँच तिया पंद्रह, इन दोनों का अंतर कितना होगा एक, यहाँ पे एक आ गया। इस दो को मैं एक से भाग करूंगा तो दो आ गया, दो चौके आठ और दो तिया छः। ये जो अनुपात था वो एक साल पहले का अनुपात था, यानी कि अगर आपसे कहता है इन दोनों की वर्तमान आयु का योग ज्ञात करो तो एक साल बाद ये वर्तमान आयु में आ जाएगा, एक साल जोड़ देंगे तो ये कितना हो गया नौ साल का, इसमें अगर मैं एक साल जोड़ दूंगा तो ये हो जाएगा छः और एक सात साल का। कहता है इन दोनों का योग ज्ञात करो, इन दोनों का जब मैं योग ज्ञात करूंगा दोनों को जोड़ दूंगा तो दैट विल बी नौ सात सोलह।
आई थिंक आपको ये सवाल भी समझ में आ गया होगा। और इस तरीके की और वीडियोस के को लेकर मैं अपना पार्ट टू लेकर आऊँगा बहुत जल्द आयु वाले चैप्टर में। उसमें थोड़ा इससे टिपिकल क्वेश्चंस होंगे, ये एक बेस को कंप्लीट करता होगा, आ, करेगा ये जो मैंने आज कराया आपको। और it may be for C grade के लिए ये थोड़े से अच्छे।